नमस्कार, uttarakhandkhabar में आपका स्वागत है। छड़ी यात्रा प्रमुख दशनामी जूना अखाड़ा करीब ढाई हजार वर्षों से निरंतर अविरल चली आ रही पवित्र पौराणिक छड़ी यात्रा पहुंची बद्रीनाथ धाम। महंत प्रेमगिरी की अगुवाई में पंचदश नाम जूना अखाड़ा के साधु संतों ने किए बद्री विशाल भगवान के दर्शन। देश प्रदेश की खुशहाली और सुख समृद्धि हेतु श्री नारायण भगवान से प्रार्थना, सनातन धर्म की रक्षा हेतु आदि गुरु शंकराचार्य द्वारा आरंभ की गई इस छड़ी यात्रा परंपरा का निर्वहन आज भी किया जा रहा है। छड़ी यात्रा के बद्रीनाथ मंदिर में प्रवेश से पूर्व पूरे मंदिर परिसर को नगर पंचायत बद्रीनाथ द्वारा सैनिटाइज कर साफ सफाई की गई। आपको बता दें कि उमा भारती के कोरोना पॉजिटिव निकलने की खबर के बाद इतियादन मंदिर परिसर को सैनिटाइज किया गया। कोरोना संकट के बीच श्री बद्रीनाथ धाम पहुंचने पर प्रसिद्ध पौराणिक छड़ी यात्रा का भव्य स्वागत किया गया।
है। ये ढाई हजार वर्ष पुरानी परंपरा थी। जब भारतवर्ष में दूसरे विधर्मियों का साम्राज्य होने लगा था, सनातन धर्म खतरे की कगार पर होने लगा था, तब जगत गुरु शंकराचार्य जी का प्राकट्य हुआ और यहाँ बद्री नारायण और केदारनाथ में पाँच साल की अवस्था में जोशी मठ में उन्होंने तपस्या किया और उन्होंने दिग्विजय यात्रा निकाली थी। तो सभी जितने सनातन धर्म के मंदिर थे उनमें जो भी कमी थी, जो भी मूर्ति नहीं थी, उनमें सभी प्रतिष्ठित किया। वही परंपरा आज भी कुछ काल के लिए बंद हो गई थी, लेकिन अभी इस सरकार ने इसको परमिशन दी और उन्होंने गाड़ी घोड़े सब कुछ दिए हैं। सारी पुलिस प्रशासन चल रहा है, एम्बुलेंस चल रही है, सारी ये महात्मा इस वक्त गाइडलाइन के आधार पर चल रहे हैं,
आदि गुरु शंकराचार्य जी के द्वारा शुरू की गई इस परंपरा के निर्वहन हेतु आज बद्रीपुरी पहुंची साधु संतों की इस पौराणिक छड़ी यात्रा का देवस्थानम बोर्ड सहित स्थानीय लोगों ने स्वागत किया। इसके बाद सभी साधु संतों ने श्री बद्रीनाथ मंदिर पहुंच भगवान श्री बद्री विशाल जी के दर्शनों का पूर्ण लाभ अर्जित किया। बता दें कि uttarakhand के तेरह जिलों में छड़ी यात्रा का आयोजन किया जा रहा है। Gangotri, Yamunotri, Kedarnath और बद्रीनाथ धाम की यात्रा पर छड़ी यात्रा निकली हुई है। पंच दशनाम जुना भैरव अखाड़ा के द्वारा आयोजित यह यात्रा अलग अलग जगहों पर गुजर कर पूरे uttarakhand राज्य की भ्रमण कर रही है। अखाड़ा के अध्यक्ष महंत प्रेमगिरी ने बताया कि सनातन धर्म को जीवित रखने के लिए इस यात्रा का आयोजन किया गया है। ढाई हजार वर्षों से यात्रा निरंतर चली आ रही है।
थोड़े महात्मा चल रहे हैं, नहीं तो अगले बार तो लगभग कम से कम एक हज़ार पाँच सौ महात्मा होंगे। इस महामारी के कारण माननीय मुख्यमंत्री जी ने थोड़ा सा परमिशन दी है, उसी आधार पे छड़ी यात्रा चल रही है। ये जगत गुरु शंकराचार्य जी की छड़ी थी, किसी काल में बंद हो गई थी, लेकिन पुनः इस सरकार ने इसको प्रारंभ कराया और आज तीन धामों को चार होते हुए चौथे धाम में छड़ी यहाँ पहुँच चुकी है बद्री नारायण भगवान में। बोलो बद्री नारायण भगवान की, बोलो बद्री नारायण भगवान।
uttarakhandkhabar के लिए नवीन भंडारी की खास रिपोर्ट।